नमस्ते दोस्तों, एट्थ क्लास के विज्ञान विषय में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे लेसन नंबर टू को, सूक्ष्म जीव मित्र एवं शत्रु। देखो, इस जो लेसन है, इस लेसन में दो टॉपिक दे रखे हैं। एक तो जो मित्र किस प्रकार से सूक्ष्म जीव हैं और एक शत्रु किस प्रकार से सूक्ष्म जीव, यानी जो सूक्ष्म जीव हैं ये किस प्रकार से हमारे लिए मित्र भी हैं और एक प्रकार से शत्रु भी हैं। तो पहले हम बात करते हैं कि जो सूक्ष्म जीव हैं वह सूक्ष्म जीव किसे कहते हैं। सामान्य रूप से देखो, इसके अर्थ में जो है एक प्रकार से इसके नाम से स्पष्ट हो रहा है सूक्ष्म जीव। सूक्ष्म जीव का अर्थ है माइक्रोबायोटिक, जो यानी जो माइक्रो हैं, अर्थात जो हम हर, जिसको हम एक प्रकार से अपने नग्न आंखों से नहीं देख सकते, वो सूक्ष्म जीव कहलाते हैं। सूक्ष्म है, बहुत अति सूक्ष्म है, जिसको हम एक प्रकार से अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते और उनको यानी उन जीवों को देखने के लिए एक प्रकार से हम क्या करते हैं, किसी न किसी यंत्र का उपयोग करते हैं। और लेंस जो यंत्र होता है उस यंत्र में एक प्रकार से लेंस लगे रहते हैं और वो लेंस एक प्रकार से क्या करते हैं, उसको आवर्धित करते हैं, उसको बड़ा करके हम देखते हैं। तो इस प्रकार से इसमें जो है यहाँ पर ये सूक्ष्म जीव कहलाते हैं। ये सूक्ष्म जीव जो है कई कलर के होते हैं, कई रंग के होते हैं, अलग अलग प्रकार की इसकी संरचनाएँ दिखाई देती हैं। तो ये सूक्ष्म जीव जो है प्रकार से हम उनको देख सकते हैं, आवर्धित कर सकते हैं लेंस के माध्यम से। तो सूक्ष्म जीव कहाँ पर होते हैं, कहाँ पाए जाते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। तो सूक्ष्म जीव जो एक प्रकार से अनेक प्रकार के जो गंदे पानी हैं या कोई सड़ी हुई वस्तु है उसमें हम इनको देख सकते हैं। उसी प्रकार से एक तालाब है, तालाब के जो गंदे हैं यहाँ पे उसके जो गंदा जल हैं उसके गंदा जल को लेते हैं और एक प्रकार से स्लाइड में लेकर उसको रफ करते हैं और माइक्रोस्कोप में देखते हैं। तो इस प्रकार से वो हमारे को नज़र आते हैं, चलते हुए नज़र आते हैं या गति करते हुए भी नज़र आते हैं। तो ये सूक्ष्म जीव हैं जो जिसकी वजह से हम एक प्रकार से बीमार होते हैं, अनेक प्रकार की बीमारियां होती हैं, अनेक प्रकार के रोग उत्पन्न होते हैं। तो ये सूक्ष्म जीवों के माध्यम से ही संभव होता है। अभी सूक्ष्म जीव जो है एक प्रकार से क्या करते हैं, मिट्टी के अंदर, पानी के अंदर वहाँ पर ये जीवित रहते हैं और जीवन यापन करते हैं और जीवन यापन करके अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं, जनन करते हैं। जनन करेंगे तो एक प्रकार से क्या करेंगे, अपनी संख्याओं को बढ़ाने का कार्य करते हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं एक प्रकार से सूक्ष्म जीवों की। ये सूक्ष्म जीव इतने छोटे होते हैं कि इन्हें बिना यंत्र की सहायता से नहीं देखा जा सकता। इनमें से कुछ जैसे कि ब्रेड पर उगने वाले कवक को आवर्धक लेंस की सहायता से देखा जा सकता है, जबकि अन्य बिना सूक्ष्म जीव सूक्ष्मदर्शी की सहायता से दिखाई नहीं देते। यही कारण कि सूक्ष्म जीव इन्हें सूक्ष्म जीव कहते हैं। जो सूक्ष्म जीव हैं तो ये एक प्रकार से इनको देखने के लिए एक प्रकार से क्या करना पड़ता है, यंत्र का प्रयोग करना है और यंत्र के माध्यम से ही हम इनको देख सकते हैं और इनका हम एक प्रकार से समझ सकते हैं। उसी प्रकार जो सूक्ष्म जीवों इसका वर्गीकरण किया गया है। सूक्ष्म जीवों का वर्गीकरण करने के लिए इसको जो है चार भागों में डिवाइडेशन किया गया है। जैसे यहाँ पर सूक्ष्म जीव दे रखे हैं। सूक्ष्म जीवों को एक प्रकार से देखने के लिए वर्गीकरण करने के लिए सूक्ष्म जीवों को चार मुख्य वर्गों में बांटा गया है। यह वर्ग हैं जीवाणु, कवक और एवं शैवाल। तो इनको एक प्रकार से जीवाणु को कितने वर्गों में बांटा गया है? चार वर्गों में बांटा गया है। और इन चार वर्गों में जीवाणु हैं, कवक हैं, प्रोटोजोआ हैं, कुछ शैवाल हैं। जीवाणु, शैवाल, प्रोटोजोआ एवं कवक के कुछ अन्य सूक्ष्म जीव जो इसके चित्र हैं वो हम आगे दिखाएँगे आपको इसमें, तो वहाँ पर ये नजर आते हैं। हम बात करते हैं वायरस की, तो वायरस भी एक प्रकार से क्या है, सूक्ष्म जीव हैं। वायरस भी क्या है एक प्रकार से, परंतु वह अन्य सूक्ष्म जीवों से भिन्न है। वे केवल परपोषी में ही गुणन करते हैं, अर्थात जीवाणु, पौधे अथवा जंतु कोशिका में गुणन करते हैं। गुणन का मतलब मल्टीप्लिकेशन यहाँ पर क्रिया करते हैं और वो अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं। जैसे आजकल हम यहाँ पर इसकी बात करते हैं कि जो ये गुणन की क्रिया हो रही है उसी के माध्यम से संख्या में वृद्धि करते हैं और एक प्रकार से जो है यहाँ पर ये जीवाणु के अंदर, पौधों के अंदर और जंतुओं के अंदर ये पाए जाते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर अभी जो लेटेस्ट जो जीवाणु का नाम है कोविड नाइन्टीन, इसके माध्यम से कोरोना रोग उत्पन्न हो रहा है। ये विषाणु का ही एक प्रकार है। तो ये पौधों के अंदर, जीवों के अंदर और जंतुओं के अंदर यहाँ पर गुणन की प्रक्रिया करते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो जीवाणु हैं इनको वर्गीकृत किया गया है चार भागों में, सूक्ष्म जीवों को देखते हैं। उसी प्रकार से जो जंतु हैं यहाँ पर जो है एक प्रकार से ये जंतु के अंदर, पौधों के अंदर एक प्रकार से कहीं रोग भी उत्पन्न कर सकते हैं। कुछ सामान्य रोग जैसे कि जुकाम, इन्फ्लुएंजा, यहाँ पर ये जो है प्रकार से पाए जाते हैं। जुकाम, इन्फ्लुएंजा, फ्लू एवं अधिकतर खांसी खांसी। तो यहाँ पर जुकाम, इन्फ्लुएंजा अधिक एवं कांस अधिकतर खांसी विषाणु द्वारा होती हैं। कुछ विशेष रोग जैसे कि पोलियो एवं खसरा भी जीवाणु यानी वायरस के द्वारा ही होते हैं। इसी प्रकार से हम यहाँ पर बात करते हैं अतिसार। अतिसार जो एक प्रकार से जिसको हम उल्टी दस्त का नाम देते हैं, मलेरिया या प्रोटोजोआ द्वारा होते हैं। टाइफाइड या क्षय जो बीमारी हैं ये एक प्रकार से जीवाणु के द्वारा होने वाले रोग हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो ये बीमारियाँ हैं इसको यहाँ पर विषाणु जनित और कुछ जीवाणु जनित होती हैं जो मनुष्य में रोग उत्पन्न करती हैं। इसी प्रकार से हम आगे इसके कुछ चित्र यहाँ पर देखते हैं कि किस प्रकार से इन चित्रों में यहाँ पर ये कुछ प्रोटोजोआ, कुछ जीवाणु, कुछ कवक, कुछ शैवाल इसके डायग्राम दे रखे हैं। इन डायग्राम के माध्यम से हम इसको समझते हैं। जैसे हम बात करते हैं एक प्रकार से यहाँ पर जीवाणु जनित कौन कौन से हैं, तो जीवाणु जनित के अंदर स्पाइरल जीवाणु हैं और एक प्रकार से कौन सा है, छड़नुमा जीवाणु है। उसी प्रकार से शैवाल कौन कौन से होते हैं, तो शैवाल में एक प्रकार से हम बात करते हैं यहाँ पर, तो शैवाल में एक प्रकार से जो है यहाँ पर क्लेमाइडोमोनास हैं, स्पाइरोगायरा हैं। प्रोटोजोआ जो जंतु हैं यहाँ पर प्रोटोजोआ जंतु में अमीबा हैं और एक प्रकार से जो ये अमीबा हैं, ये अमीबा अनियमित आकृति का होता है। इसी प्रकार से जो यहाँ पर दे रखा है पैरामीशियम, ये भी एक प्रकार से शैवाल हैं, सॉरी यहाँ पर जो प्रोटोजोआ जंतु हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर जो दे रखा है एक प्रकार से आ, कुछ कवक जंतु हैं, जैसे राइजोपस यानी ब्रेड मोल्ड हैं, पेनिसिलियम हैं, एस्पायरिजिलस हैं। तो ये कुछ यहाँ पर इसमें दे रखे थे। इसके जो हैं हम इसको सम, समझने के लिए इसको हाईलाइट करते हैं। जैसे यहाँ पर कवक वाले कौन कौन से हैं, जो कौन से हैं और जीवाणु कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर जो दे रखा है इस, जो है इसमें छड़नुमा स्पाइरल जीवाणु हैं, शैवाल के अंदर क्लेमाइडोमोनास, स्पाइरोगायरा हैं, अमीबा हैं, पैरामीशियम है, प्रोटोजोआ हैं। और कवक के डायग्राम में दे रखे हैं राइजोपस, पेनिसिलियम और स्पर्मजिलस। तो ये एक प्रकार इसके डायग्राम के माध्यम से इसको समझते हैं। आगे हम इसको देखते हैं कि जो सूक्ष्म जीव किस प्रकार से इसकी आकृति होती है। शटनुमा आकृति के ये पाए जाते हैं। इसमें यहाँ पर शटनुमा आकृति के अंदर जो इसकी आकृति हम देख रहे हैं एक प्रकार से, तो इसका ऊपर वाला जो भाग होता है वो हेड पार्ट होता है। उसी प्रकार इसके बीच वाला जो भाग है यहाँ पर ये टेल पार्ट है और सॉरी नेक पार्ट है, और इस पीछे वाला जो हिस्सा है इसका ये टेल पार्ट कहलाता है। इस प्रकार से सूक्ष्म जीव की संरचना होती है। उसी प्रकार सूक्ष्म जीव कहाँ रहते हैं उसके हम बारे में बात करते हैं। तो सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं, तो ये अनेक प्रकार के जो हैं सूक्ष्म जीव हैं, कहाँ रहते हैं, कैसे रहते हैं, तो उसको समझने के लिए हम इसको देखते हैं। सूक्ष्म जीव एक प्रकार से जो हैं सूक्ष्म जीव एक कोशिका हो सकते हैं, जैसे कि जीवाणु, कुछ शैवाल प्रोटोजोआ अथवा बहुकोशिक जैसे कि कई शैवाल कवक। ये बर्फीले शीत से उष्ण स्तरों तक हर प्रकार की परिस्थिति में जीवित रह सकते हैं। ये मरुस्थल या दलदल में भी पाए जाते हैं। ये मनुष्य सहित सभी जंतुओं के शरीर के अंदर भी पाए जाते हैं। कुछ सूक्ष्म जीव दूसरे सजीवों पर आश्रित होते हैं, जबकि अन्य स्वतंत्र रूप में पाए जाते हैं। अमीबा जैसे सूक्ष्म जीव अकेले रह सकता है, जबकि कवक एवं जीवाणु जो है प्रकार समूह में पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से हम इसके बारे में बात करते हैं कि सूक्ष्म जीव कहाँ रहते हैं, कहाँ नहीं रहते हैं। तो इसको मैं हाईलाइट करके आपको बता रहा हूँ कि ये जो सूक्ष्म जीव है इस प्रकार से पाए जाते हैं। सूक्ष्म जीव और हम हम आगे बात करते हैं एक प्रकार से, यानी सूक्ष्म जीव क्या हैं और हम किस प्रकार से सूक्ष्म जीव के साथ रहते हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं सूक्ष्म जीव एवं हम। सूक्ष्म जीव हम हैं तो एक प्रकार से हमारे लिए बहुत लाभदायक भी हैं और हानिकारक भी हैं, क्योंकि सूक्ष्म जीवों से अनेक प्रकार के जो हैं यहाँ पर ये मित्रवत और शत्रुवत के समान ये कार्य करता है। तो प्राचीन काल से हम इसके बारे में देखते हैं, सुनते हैं और समझते आ रहे हैं कि किस प्रकार से जो ये कार्य करते हैं। इस बॉक्स के अंदर यहाँ पर दे रखा है कि पर्यावरण को स्वच्छ रखने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए यहाँ पर कार्बनिक अपशिष्ट हैं जो सब्जियों के छिलके, जंतु विष्ठा इत्यादि का अपघटन जीवाणु द्वारा किया जाता है तथा हानिकारक पदार्थ बनते हैं। इसमें यहाँ पर हम देखते हैं जीवाणु का उपयोग औषधि उत्पादन एवं कृषि में मृदा की उर्वरता में वृद्धि करने के लिए किया जाता है। इससे नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं, यानी जो नाइट्रोजन हम सीधे इसका उपयोग नहीं कर सकते, इसका यहाँ पर एक प्रकार से नाइट्रोजन फिक्सेशन की प्रक्रिया होती है। इसके फलस्वरूप ये नाइट्रोजन का यहाँ पर स्थिरीकरण करता है, नाइट्रेट, नाइट्राइट और नाइट्रस। क्योंकि नाइट्रोजन हम सीधा उपयोग नहीं करते, क्योंकि नाइट्रोजन सबसे अधिक मात्रा में जो है नाइट्रोजन सेवेंटी एट प्रतिशत पाई जाती है पर्यावरण के अंदर। उसी प्रकार से हम बात करते हैं आगे एक प्रकार से दूध, यहाँ पर जो है दही या ब्रेड का बनना भी एक प्रकार सूक्ष्म जीवों के माध्यम से ही संभव होता है, क्योंकि इसके माध्यम से हम अनेक प्रकार के यहाँ पर इसको उत्पादन करते हैं और देखते हैं। इस बॉक्स के अंदर हम यहाँ पर देखते हैं कि किस प्रकार से ये जो है ये कार्य करता है। तो सूक्ष्म जीवों के अंदर एक प्रकार से जो है लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु पाया जाता है, दूध को दही में परिवर्तन कर देता है, वह दूध में जनन कर उसे दही में परिवर्तित कर देता है। जीवाणु पनीर, अचार अन्य खाद्य पदार्थों के उत्पादन में सहायक हैं। इडली एवं भटूरे का एक महत्वपूर्ण संगठन दही है। क्या इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि वास्तव में जो है जीवाणु हमारे लिए कितना उपयोगी है। उसी प्रकार से हम आगे इसके क्रियाकलाप को देखते हैं तो यहाँ पर हमारे कुछ के नजर आते हैं। तो ये एक प्रकार से क्या था, ये सूक्ष्म जीवों के बारे में मित्रवत और इसके बारे में दे रखा। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। धन्यवाद।